नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। बांदा में रानी दुर्गावती मेडिकल कॉलेज में मरीजों की सुरक्षा व्यवस्था की उस वक्त पोल खुल गई जब एक प्रसूता महिला डिलीवरी के बाद अचानक वार्ड से ही लापता हो गई। परिजनों ने देखा तो उनके होश ही उड़ गए। उन्होंने अस्पताल प्रशासन को इसकी सूचना दी, खोजबीन की गई, लेकिन प्रसूता का कुछ पता नहीं चल सका है। परिजनों ने अस्पताल प्रशासन पर लापरवाही का आरोप लगाते हुए जिले के डीएम से शिकायत कर न्याय की गुहार लगाई है। डीएम ने तत्काल पुलिस अधिकारियों को एक्शन लेने के लिए निर्देश दे दिए हैं। फरियादी ने डीएम ऑफिस में अफसरों को बताया कि साहब कोई नहीं सुन रहा, मेडिकल कॉलेज में स्टाफ के लोग कोई मदद करने को तैयार नहीं है। हालांकि अब तक महिला का कुछ पता नहीं चल सका है। महिला एक बच्ची को जन्म देने के बाद लापता हो गई। पुलिस अब सीसीटीवी कैमरे खंगाल रही है। मामला मेडिकल कॉलेज कैंपस का है, जहां अंथोबा गांव के रहने वाले जगदीश प्रसाद ने बताया कि छोटे भाई की पत्नी को डिलीवरी हुई थी। अचानक 8 नवंबर की भोर में उसकी तबीयत बिगड़ी। उसको अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में भर्ती कराया गया था, लेकिन वह अब गायब है। हैरानी की बात तो यह है कि डिलीवरी सिजेरियन ऑपरेशन से हुई थी, तो प्रसूता चलने फिरने लायक नहीं थी। अब मैं डीएम साहब के यहाँ शिकायत करने आया हूँ कि हमारी मरीज को खोज करवा दिया जाए। वहीं मरीज के परिजन पास ही थे, 4 दिन से जग रहे थे और अचानक सुबह भोर में महिला लापता हो गई। फरियादी जगदीश प्रसाद ने रोते हुए गुहार लगाई है, हमारा मरीज हमें खोज कर दे दिया जाए। हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई कि हम इतने बड़े अस्पताल में आ गए। यह सोचकर आए थे कि यहाँ अच्छी सुविधा मिल जाएगी, कहीं छोटे अस्पताल में कराते तो हमारी सुनवाई होती। मैं पीआरडी का जवान हूँ, सबकी सेवा करता हूँ। हालांकि पुलिस को सूचना मिलने के बाद अब टीमें खोजबीन में जुट गई है, लेकिन मेडिकल कॉलेज के प्रशासन की स्पष्ट लापरवाही सामने आ रही है। एसपी ऑफिस के मीडिया सेल ने बयान जारी कर बताया कि 8 नवंबर को अपनी नवजात बच्ची को छोड़कर चली गई है, जिसकी सूचना थाना कोतवाली नगर में मिली है। सीसीटीवी जांच में महिला सुबह मुख्य दरवाजे से जाते हुए दिख रही है। वहीं पुलिस अब महिला को खोज रही है।